अच्छा बताओ, ये अब एफ की मीन वैल्यू निकालने जा रहा हूँ। एफ की मीन वैल्यू, एफ की मीन वैल्यू निकालते समय आपको नहीं लग रहा है कि एफ कम से कम लगाएंगे तो बीच में ही धंसने का चांसेस है? अगर आप बहुत तेज धक्का मारेंगे ना, बहुत तेज धक्का मारेंगे तो ये दोनों ऐसे निकलना चाहेंगे तो ये उल्टा ऐसे, ये उल्टा ऐसे। और थोड़ा बहुत ना अगर आप किसी एक के एक्सेलरेशन बढ़ेगा ना तो सूडो फोर्स वाले कॉन्सेप्ट से भी समझ सकते हैं। जैसे इस पे खड़े हो जाइए तो सूडो फोर्स इसके ऊपर ऐसे दिखेगा। अभी सूडो फोर्स जितना ज्यादा होगा उतना ये ऐसे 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 होना चाहेगा। ये अगर मैं जीरो कर दूं तो सिर्फ ऊपर वाले की एफबीडी बनाते हैं, सिर्फ ऊपर वाले की एफबीडी। तो अगर मैं ऊपर वाले की एफबीडी बना, ऊपर वाले का, तो सिर्फ यहां से फोर्स में दिखाऊंगा, यहां वाला तो जीरो हो गया। तो ये फोर्स को मैंने एन फोर कर दिया और वर्टिकल से एंगल भी मैंने इसको लिख दिया थर्टी डिग्री, ये तो यही रहेगा। कह रहा है the three cylinder each of mass M, mass M की वैल्यू दे रखी है टेन रूट थ्री, लिख लिया। Arrange on the horizontal floor as shown in the figure with the their axis horizontal. The floor as well as the cylinders are frictionless. You apply a constant horizontal force on the left cylinder. For what range of F will the three cylinder remain contact with each other? तो देखिए क्वेश्चन नंबर फोर में, खैर उन्होंने रेंज पूछा है ना, ठीक है, ये इस F का रेंज कितना हो, तो खुद कल्पना करके देखो। अगर आपने इस F को बहुत कम लगाया है, हल्का सा ऐसे लगाया, हल्का सा, या हटा ही दो, तो तुम पाओगे कि ये इधर जाएगा और ये इधर जाएगा और ये नीचे गिर जाएगा। मतलब कि अगर ये F बहुत कम लगाया है तो इसको बीच में धंसने का चांसेस है, और इस F को बहुत तेज ऐसे धक्का मार दो, बहुत तेज ऐसे धक्का मार दो, तो आपको ऐसा लगेगा कि बहुत ही धक्का मारने पे ये दोनों आगे निकल जाएंगे और ये उल्टा ऐसे गिर जाएगा। ऐसा फील दे रहा होगा कि बहुत तेज धक्का मारने पे ये दोनों आगे निकलेंगे और ये पीछे गिरेगा, पीछे कर गिरेगा, ठीक है। इसका मतलब कि कंफर्म है कि इस F का रेंज है, इस F की वैल्यू एक सर्टेन वैल्यू तक अगर बढ़ाएंगे तो फिर ये नीचे गिरना बंद कर देगा, और उससे जब ज्यादा करेंगे तो एक सर्टेन फोर्स के बाद ये इधर जाना शुरू करेगा। तो हमें F का एक रेंज मिलना चाहिए, ठीक है। अच्छा, इसी पैटर्न का ना एक क्वेश्चन आपने किया होगा कि एक ऐसा इंक्लाइन, एक ऐसा इंक्लाइन, एक स्फीयर ऐसे, एक स्फीयर ऐसे, ऊपर एक स्फीयर है। कहता है अगर इसको धीरे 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 ऐसे करते हैं तो पूछता है कि मिनिमम एंगल थीटा बताइए, ये एंगल जिसके बाद अगर इस एंगल को कम कर दो तो पूरा सिस्टम कोलैप्स कर जाएगा, ठीक है। तो ये भी कुछ उसी तरह का क्वेश्चन है, ठीक है। उसमें भी आपने हिम्मत रखा था, इसमें भी आपको हिम्मत रखनी है। इतना तुम्हें समझ में आ गया कि इसमें एफ का एक रेंज आना चाहिए। तो चलो सबसे पहले हम बात कर रहे हैं कि ये मानते हुए कि अभी नहीं गिरा है, अभी सिस्टम कोलैप्स नहीं हुआ है, इसका मतलब है कि अगर फ्रिक्शनलेस सरफेस नीचे पर है तो इस पर आपने फोर्स लगाया है तो तीनों ही ब्लॉक स्फीयर एक साथ ऐसे जा रहे होंगे, तीनों ही एक साथ आगे की ओर जा रहे होंगे। तो कोई पूछे कि इसका एक्सेलरेशन क्या होगा, तो जो एक्सेलरेशन ए आएगा F is equal to एक दो तीन, ये टोटल थ्री एम बनेगा इंटू ए, तो ए की वैल्यू क्या आएगी, it is F upon three M. अभी मैं मान रहा हूं कि सिस्टम कोलैप्स नहीं हुआ है, that means तीनों का एक्सेलरेशन सेम होना चाहिए। ओके, अच्छा बताओ, ये अब एफ की मीन वैल्यू निकालने जा रहा हूं। एफ की मीन वैल्यू, एफ की मीन वैल्यू निकालते समय आपको नहीं लग रहा है कि एफ कम से कम लगाएंगे तो बीच में ही धंसने का चांसेस है, बीच में ही धंसने के चांसेस हैं। जब एफ कम लगाएंगे तो बीच में ही धंसने का चांस है इसको। इसका मतलब जिस वक्त एफ कम से कम की कंडीशन पर होगा, यहां का N normal reaction just zero हो रहा होगा, जस्ट जीरो हो रहा होगा। इसको हटा दीजिए, देखिए लग रहा है कि नीचे घुस जाएगा, ठीक है, ओके। तो यहां का एन जस्ट जीरो होने का चांसेस लग रहा है। तो एक काम करते हैं, इतने पार्ट की, इतने पार्ट की अलग से बीडी बना लेते हैं, इतने पार्ट की अलग से बीडी ऐसे। तो क्या होगा, एफ मीन की बाद में एफ मैक्स निकालेंगे। तो मैंने इसको ऐसे दिखाया, इसको ऐसे दिखाया, और यहां पे आपने फोर्स एफ लगा दिया, और यहां का एन आपने जस्ट जीरो का है मीन एफ निकालने के लिए, लेकिन इस वाले स्फीयर से भी तो इस पे फोर्स आएगा, वो फोर्स ऐसे आएगा, that this is N one. इसका वेट एम जी डाउनवर्ड दिखेगा, इसका भी वेट एम जी डाउनवर्ड दिखेगा, अनग्राउंड तो एटलीस्ट फ्रिक्शनलेस है, फ्रिक्शनलेस है। Are you getting my point ना? फिजिक्स में बस थॉट होते हैं, सोचना क्या हो सकता है, फिर उस पर इक्वेशंस लिखे जाते हैं। ओके, अब इस एंगल, इस, इस नॉर्मल का वर्टिकल एंगल देखते हैं। तो अगर मैं इसके सेंटर्स को इसके सेंटर को आपस में मिला दूं, ऐसे ऐसे बढ़ा दूं, तो ये एक इक्विलेटरल एंगल है, तो इक्विलेटरल एंगल है तो ये जो एंगल बनेगा ये 30 डिग्री बनना चाहिए, क्योंकि अगर मैं इसको आगे बढ़ा दूं तो ये भी 30 डिग्री बनेगा, ताकि ये पूरा एंगल 60 बन जाए, तो ये पूरा एंगल क्या होगा 60, क्योंकि ये इक्विलेटरल एंगल है, तो ये भी 60, ये भी 60, ये भी 60। तो ये वाला जो एन होगा, इस स्फीयर ने जो एन लगाया होगा वो सेंटर से पास करेगा, सेंटर टू सेंटर, सेंटर, तो वर्टिकल के साथ 30 डिग्री के एंगल पे होगा, वर्टिकल से 30 के एंगल पे होगा, तो ये वर्टिकल से 30 के एंगल पे होगा।
कि एंगल एफ होगा। ठीक है, अब एक काम करते हैं, इसके ऊपर, इस सिस्टम के ऊपर मैं हॉरिजॉन्टल फोर्स इक्वेशन लिख रहा हूं, तो ये बनेगा कैपिटल एफ माइनस इस एन वन के वाला कंपोनेंट, क्योंकि इसके बीच में तो इंटरनल फोर्स है वो तो गायब हो गया, ग्राउंड से फोर्स आ नहीं रहा है, तो बनेगा minus N one sine thirty degree is equal to इस पूरे सिस्टम का मास जो कि टू एम है इनटू एसेलरेशन, दोनों का एसेलरेशन सेम है, ए के बराबर। ये बन गया फोर्स इक्वेशन। इस, इस पूरे सिस्टम पे नेट फोर्स इस डायरेक्शन में is equal to F minus N one का साइन थर्टी बराबर टोटल मास इंटू ए, क्योंकि दोनों का एसेलरेशन बराबर है, इसलिए मैंने टोटल मास का हेल्प ले लिया। ओके, अब थोड़ा मैं इस नीचे वाले की एफबीडी बनाता हूँ। अगर मैं नीचे वाले की एफबीडी बनाऊँ ऐसे ऐसे, तो ये वाला एन अगर ऐसे है तो ये वाला एन जो आएगा ना, ये वाला एन वो ऐसे आएगा एन वन, और इस एन वन का भी वर्टिकल से जो एंगल होगा वो थर्टी डिग्री होगा। भाई वही है, जिस इस एन का वर्टिकल थर्टी, तो वही तो एन ये भी है तो वर्टिकल थर्टी बनेगा। फिर इस ग्राउंड से आएगा एन टू और इसका वेट एम जी डाउनवर्ड दिखेगा, और तो कोई फोर्स नहीं है, और इसका भी एक्सेलरेशन हॉरिजॉन्टली एकदम सेम है क्योंकि जस्ट सिस्टम साथ साथ जा रहा है। तो यहाँ पे फोर्स इक्वेशन क्या मिलेगा, एन वन का sine thirty degree is equal to horizontal force N one sine thirty बराबर इसका मास इंटू ए, तो यहाँ से एन वन की वैल्यू आएगी टू एम ए। अब क्या करेंगे ना, एन वन उठा के यहाँ रख दीजिए, तो ये बन गया F minus two M A by this, तो एफ बराबर आ जाएगा I think three M A आ जाएगा, नहीं एन वन आएगा two M A by two, तो एम ए और टू एम ए, ठीक है। और अब आपको एफ चाहिए तो इसको F min, F min M I लिख लेते हैं, एफ एम आई। तो यहाँ से बेसिकली ये एफ एम आई ही है जो मैं निकाल रहा था, तो ये आएगा F M I is three M A, तो ये बनेगा आपका, और वहां से थ्री एम ए, नहीं ये तो वही आया है, आना भी तो वही चाहिए, वन सेकेंड, खैर आना ही यही चाहिए था, तो ठीक है आया आया, लेकिन मुझे अभी भी एफ नहीं मिला ना, एफ की वैल्यू चाहिए। एन वन टू एम ए अगर मैं इस पर रख भी दूँ तो एक बार चेक करो तो, ओके। तो देखिए एक्चुअल में होता है ना कि, अ, जब भी हम कैलकुलेशन से बचते हैं ना तो मजबूरी होती है ना बच पाना कभी-कभी, तो ठीक है क्या कर सकते हैं, क्योंकि एन वन को यहाँ प्लेस करने के बाद एफ बराबर थ्री एम आ रहा हो तो वही है, क्या मिला यार, कुछ नहीं मिला।
तो फिर ये जो स्फीयर है ना, इसी स्फीयर की, इसी स्फीयर की मैं एक बार और एफबीडी बनाना चाहता हूँ, देखते रहिएगा, क्योंकि यहाँ से तो मिलेगा नहीं जब तक हमें ए की वैल्यू एम जी के टर्म में ना मिल जाए, तब तक हमारा आंसर मिलने वाला नहीं है। और मैं इनके ऊपर वर्टिकल इक्वेशन लिखने से मैं बेकार में एन टू को एक और अननोन बढ़ाने की कंडीशन भी बिल्कुल नहीं है। इस सिस्टम पे भी ऊपर को फोर्स इक्वेशन लिखेंगे तो यहाँ का जो ग्राउंड का एन आएगा उसमें मैं बिल्कुल इंटरेस्टेड नहीं हूँ। तो ठीक है, क्या करते हैं, चलो इसी से काम चलाते हैं। तो ये वाला आप एन वन कैसे दिखाएंगे, ऐसे, और इस स्फीयर ने इस पे एन टू ऐसे लगाया होगा, आप ऐसे एन टू दिखाएंगे, और ये जो एंगल होगा, this angle is thirty degree, तो ये भी बनेगा थर्टी डिग्री, और इसका एम जी नीचे को दिखेगा। हिम्मत के साथ लिखना है तो लिखते रहो, देखते हैं ना, ऐसा नहीं कि आंसर नहीं आएगा, आएगा, हिम्मत रखो, क्या कर सकते हैं। मतलब सबकी मैंने वीडियो बना डाली यार, बताओ, पूरे सिस्टम पे भी लिख ली, इसकी बना डाली, इसकी बना डाली, ये यही करना था तो इंडिविजुअल अलग अलग नहीं बना लिए होते, बट ठीक है बना दिया तो बना दिया। लेकिन अब चूंकि पूरा सिस्टम ऐसे जा रहा है, पूरा सिस्टम ऐसे जा रहा है, तो इसके ऊपर नेट फोर्स वर्टिकल में जीरो होना चाहिए, तो वर्टिकल में जीरो करेंगे नेट फोर्स यहाँ पे, तो ये बनेगा N one cos thirty plus N two cos thirty, तो ये बन जाएगा N one plus N two cos thirty degree is equal to इसका मास एम इंटू इस डायरेक्शन, सॉरी वाई में फोर्स इक्वेशन जीरो होगा ना क्योंकि भाग रहा है हॉरिजॉन्टल में, is equal to M G. ठीक है, इस स्फीयर पे इसका एक्सेलरेशन सिर्फ हॉरिजॉन्टल है ऐसे, तो वर्टिकल फोर्स जीरो कर दिया, आ गया इतना। अब मैंने क्या किया ना, एन वन एन टू, अब एक काम करते हैं, इसको हॉरिजॉन्टल फोर्स इक्वेशन देते हैं। मुझे ए चाहिए, बिना अगर ए निकल गया, ए निकल गया तो एन वन आ जाएगा, एन वन प्लेस करेंगे एफ आ जाएगा। तो इस पे मैं वर्टिकल लिख दूं क्या हूं, हॉरिजॉन्टल लिखेंगे, तो एन टू का साइन थर्टी, एन टू का sine thirty minus N one का साइन थर्टी इधर, तो बनेगा N two minus N one sine thirty equals to M A. तो एक बात बताइए, I think यहाँ से मुझे मिलता नजर आ रहा है, क्योंकि अगर मैं इसको इधर भेज दूं और इन दोनों को इसमें जोड़ दूं, तो वन सेकेंड, ये, ये एन वन है ना, N two sine thirty minus N one sine thirty, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे मुझे एन टू एलिमिनेट करेंगे फिर एन वन आएगा, तो मैंने क्या किया कि यहाँ पे एक इसको ना इधर भेजो, आ गया आंसर, मैं समझ गया आंसर आ चुका है। N one plus N two is equals to two M G by root three. देखिए ये रूट थ्री बाई टू है तो two m g by root three, और यहाँ से N two minus N one, N two minus N one बराबर आएगा, ये हाफ इधर जाएगा तो ये बनेगा two m A, that is two M A. अब इसको जोड़ते हैं, ये माइनस कर दिया, इसको प्लस कर दिया, इसको माइनस कर दिया, तो इसे कैंसिल आउट हो गया, बन गया टू एन वन। तो two N one is equal to यहाँ से आएगा two m g by root three minus two m A. अभी जो टू एन वन है ना इस पे आते हैं, N one two M A है तो इसको उठाइए यहाँ पे, टू एम ए को यहाँ पर रखिए, यहाँ पर रखेंगे टू एम ए तो ये हो जाएगा फोर एम ए। अब ये टू एम ए इधर आएगा तो बनेगा six M A is equal to two m g by root three. इससे ए की वैल्यू क्या आएगी, इससे ए की वैल्यू आ जाएगी, एम से एम कट गया, दो तीन छः तीन, ये आएगा g divide by three root three, आ गया g divide by three root three. अब इस ए को उठा के आप क्या करिए, यहां रख दीजिए तो एफ की वैल्यू आ जाएगी। तो एफ कितना होगा, एफ आपका होगा three m A, three m into A कितना है तो g by three root three है, तो ये भी कैंसिल आउट हो गया। तो एफ बराबर उन्होंने m g by root three, ये आपको मीन वैल्यू मिला, और इसकी वैल्यू एम की वैल्यू उन्होंने दे रखी है कितना, ten root three, ten root three, तो यहाँ रखेंगे ten root three into g divide by root three, तो रूट थ्री से root three, ten g it is hundred. तो जो एफ मिन आपको आया ना कैलकुलेट करके, उसकी वैल्यू कुछ और नहीं है, हंड्रेड न्यूटन है। ये मिल गया mean value. Now I am interested here in maximum value. तो अगर हमको मैक्स वैल्यू निकालनी है ना, एफ मैक्स निकालना है, तो अभी आपका दिमाग इस बात को कह रहा था, कह रहा था, ठीक है, कि अगर आप बहुत तेज धक्का मारेंगे ना, बहुत तेज धक्का मारेंगे तो ये दोनों ऐसे निकलना चाहेंगे, तो ये उल्टा ऐसे, ये उल्टा ऐसे, और थोड़ा बहुत ना अगर आप किसी एक के एक्सेलरेशन बढ़ेगा ना तो सूडो फोर्स वाले कॉन्सेप्ट से भी समझ सकते हैं। जैसे इस पे खड़े हो जाइए तो सूडो फोर्स इसके ऊपर ऐसे दिखेगा, अभी सूडो फोर्स जितना ज्यादा होगा उतना ही ऐसे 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 होना चाहेगा। That means जब ये ऐसे होना चाहेगा, ऐसे होना चाहेगा तो यहाँ पे कॉन्टैक्ट लूज होगा यहाँ पे, ठीक है। तो एफ मैक्स निकालने जा रहा हूं, तो एक्स मैक्स में भी जस्ट मैं लिमिटिंग कंडीशन लेके चल रहा हूं, तो लिमिटिंग कंडीशन में net force equals to three M is to A, ये तो अभी भी वैसे ही होल्ड करेगा, ये तो अभी भी वैसे ही होल्ड करेगा। लेकिन अब की बार क्या है, अब की बार क्या है कि यहां का एन जीरो करेंगे, जबकि हम पहले केस में यहां पे किए थे, तो यहां पे जीरो करेंगे तो ये दोनों एक साथ रहेगा, ये दोनों एक साथ रहेगा, और ये बस कॉन्टैक्ट हाँ, तो ये अगर मैं जीरो कर दूं तो सिर्फ ऊपर वाले की एफबीडी बनाते हैं, सिर्फ ऊपर वाले की एफबीडी। तो अगर मैं ऊपर वाले की एफबीडी बनाऊं, ऊपर वाले का, तो सिर्फ यहाँ से फोर्स में दिखाऊंगा, यहाँ वाला तो जीरो हो गया। तो इस फोर्स को मैंने एन फोर कर दिया और वर्टिकल से एंगल भी मैंने इसको लिख दिया थर्टी डिग्री, ये तो यही रहेगा। साथ में इसका वेट कितना है, एम जी, मैंने डाउनवर्ड रखा, तो यहाँ से फोर्स आ गया, एम जी आ गया, ये वाला एन गायब हो गया क्योंकि यहीं पे रिलीज हुआ था। अब इस पे लिखेंगे एक्स डायरेक्शन में फोर्स इक्वेशन, तो ये बनेगा आपका N four sine thirty degree is equal to mass M into acceleration. ठीक है, अब इससे हमें एन फोर की वैल्यू मिलती नजर आई, this is one by two, it is two M M. Okay, एक और काम कर सकते हैं, चूंकि इसका मोशन सिर्फ हॉरिजॉन्टल है तो इस पे वर्टिकल फोर्स जीरो होगा, तो एन फोर का कॉस थर्टी, एन फोर का cos thirty is balance by M G, N four का कॉस थर्टी एम जी को बैलेंस करेगा, और यहां से N four two M A यहां आएगा cos thirty root three by two and that is equal to M G, तो एम से एम कैंसिल हो गया और ए की वैल्यू आ गई जी बाई रूट थ्री। अब ये फोर्स कितना होगा, it is three M A, तो जो मैक्स फोर्स आएगा आपका वो कुछ और नहीं आएगा, थ्री एम इंटू ए, और ये ए है, it is G by root three, तो इससे एफ मैक्स की वैल्यू आपकी आती नजर आई, and this one is root three M into G, और क्वेश्चन में उन्होंने दे रखा है एम की value that is ten root three into G, I think M is ten root three ना, एम टेन रूट थ्री दे रखा, तो ये वैल्यू हो जाएगी आपकी, अ, थर्टी, थ्री हंड्रेड न्यूटन। तो कोई पूछे कि एफ का रेंज कितना है, तो एफ का जो रेंज है वो है hundred to three hundred newton close interval. ये अगर एफ इस रीजन में होता है, अगर एफ इस रीजन में होता है तो फिर सिस्टम इक्विलिब्रियम पर आएगा। तो आपने देखा कि मैंने किस तरीके से क्वेश्चन को अटेम्प्ट किया। एवरीथिंग इज पेशेंस, आपको पेशेंस रखना है, एफबीडी बनानी है, थोड़ी सी कॉमन सेंस यूज करना है।